नमस्कार, BYJU'S Government Exams Prep में आपका स्वागत है। आज की तारीख है 2 अप्रैल 2021 और आज हम चर्चा करने जा रहे हैं द हिंदू अखबार में आए हुए प्रमुख आलेखों और एडिटोरियल्स पर, जिसके तहत हम प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा दोनों संबंधित कुछ महत्वपूर्ण अभ्यास प्रश्नों की भी चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम उन विषयों को देख लेते हैं जिनकी आज हम चर्चा करने जा रहे हैं। आज के इस सत्र में सबसे पहले हम कल दिए गए प्रारंभिक परीक्षा अभ्यास प्रश्न के उत्तरों को देखेंगे। फिर उसके बाद हम स्पॉइल्स सिस्टम और मेरिट सिस्टम से संबंधित एक महत्वपूर्ण एडिटोरियल की चर्चा करेंगे। फिर हम सरकार द्वारा विविध स्मॉल सेविंग उपकरणों में की गई ब्याज दरों में कमी को वापस लेने से संबंधित एक एडिटोरियल देखेंगे और उसके बाद हम डॉक्ट्रिन ऑफ़ कलरेबल लेजिस्लेशन और पिथ और पदार्थ के सिद्धांत से संबंधित एक महत्वपूर्ण एडिटोरियल की चर्चा करेंगे। उसके बाद हम चीन द्वारा हांगकांग की राजनीतिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था में बदलाव को देखेंगे और फिर हम मुंबई में तीसरे संयुक्त लॉजिस्टिक नोड के उद्घाटन से संबंधित आलेख को देखेंगे। फिर हम आपको प्रारंभिक परीक्षा के कुछ अभ्यास प्रश्नों को देंगे और फिर हम मुख्य परीक्षा के अभ्यास प्रश्न की चर्चा करेंगे, जिसकी संरचना भी हम आपको बताएँगे। सबसे पहले कल दिए गए प्रारंभिक परीक्षा अभ्यास प्रश्न के उत्तर आपके समक्ष प्रस्तुत हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? मोस्ट फेवर्ड नेशन टैग के लिए एक देश को सभी अन्य विश्व व्यापार संगठन के सदस्य देशों को एक व्यापार समझौते में एक राष्ट्र को दी गई रियायतें, विशेषाधिकार या प्रतिरक्षा प्रदान करने की आवश्यकता होती है। यद्यपि इसका नाम दूसरे राष्ट्र के प्रति पक्षपात को दर्शाता है, यह सभी देशों के प्रति समान व्यवहार को दर्शाता है। इसमें अपवाद विकासशील देशों, क्षेत्रीय मुक्त व्यापार क्षेत्रों और सीमा शुल्क यूनियनों के अधिमान्य उपचार के लिए अनुमति देते हैं। भारत और पाकिस्तान ने हाल ही में अपने द्विपक्षीय संबंधों में तनावों के चलते एक दूसरे को दिए गए एमएफएन टैग को वापस ले लिया है। तो इसके संदर्भ में पहला, दूसरा और तीसरा कथन सही है। हालाँकि चौथा जो कथन है वो हमारा सही नहीं है और इस आधार पे हमारा उत्तर हो जाएगा बी, केवल एक, दो और तीन। अगला प्रश्न है, मौद्रिक नीति फ्रेमवर्क के तहत मौद्रिक नीति समिति के लिए निर्धारित मुद्रास्फीति लक्ष्य क्या है? पाँच दशमलव पाँच प्रतिशत, चार प्रतिशत सहिष्णुता बैंड के साथ प्लस माइनस दो प्रतिशत, दो से चार प्रतिशत के बीच की सात प्रतिशत से कम। तो इसका सही उत्तर है बी, चार प्रतिशत सहिष्णुता बैंड के साथ प्लस माइनस दो प्रतिशत।
अगला प्रश्न देख लेते हैं। भारत ने हाल ही में किस हिंद महासागर देश के साथ एक व्यापक आर्थिक सहयोग और भागीदारी समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? श्रीलंका, मेडागास्कर, मॉरिशस की सेशेल्स। तो इसका उत्तर है सी, मॉरिशस। अगला प्रश्न है, भारत में विदेश व्यापार नीति को लागू करने के लिए कौन सी संस्था जिम्मेदार है? आर्थिक मामलों का विभाग, भारतीय उद्योग परिसंघ, कॉरपोरेट कार्य मंत्रालय की विदेश व्यापार महानिदेशालय। तो इसका सही उत्तर है डी, विदेश व्यापार महानिदेशालय, और डी हमारा सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, भारत में कार्बोफ्यूरेन, मेथिल पैराथियोन, फोरेट और ट्राईएजोफोस के इस्तेमाल को आशंका से देखा जाता है। ये रसायन किस रूप में इस्तेमाल किए जाते हैं? कृषि में पीड़कनाशी, संसाधित खाद्यों में परिरक्षक, फल पकवन कारक की प्रसाधन सामग्री में नमी बनाए रखने वाले कारक। तो इसका सही उत्तर है ए, कृषि में पीड़क नाशी। अब हम पेज नंबर 6 में दिए गए एक महत्वपूर्ण एडिटोरियल को देख लेते हैं, जिसका संबंध जीएस पेपर टू में अंतर्राष्ट्रीय संबंध आईआर से है। महत्वपूर्ण रूप से यह संदर्भित है नवीन अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन के द्वारा विभिन्न देशों में अमेरिकी राजदूतों और उच्च अधिकारियों को नियुक्त करने से। अमेरिका में जो राजदूतों और उच्च अधिकारियों की नियुक्ति की जाती है, वह एक विशेष व्यवस्था के आधार पर की जाती है, जिसे स्पॉइल्स सिस्टम या लूट प्रणाली के नाम से जाना जाता है। इसके तहत अमेरिकी संविधान के अनुच्छेद दो के अनुसार राष्ट्रपति के द्वारा सीनेट की सलाह और सहमति से राजदूतों की नियुक्ति की जाती है। हालाँकि इसके संदर्भ में राष्ट्रपति को व्यापक विवेक अधिकार प्राप्त हैं और वह अपनी इच्छा के अनुसार अधिकारियों को चुनने के लिए स्वतंत्र हैं। और इससे होता क्या है, तो इससे यह देखा जाता है कि अधिकांश राष्ट्रपति इसके तहत अपनी पार्टी को दिए जाने वाले दान के अनुपात में लोगों को चुनते हैं, जैसे कि पूर्ववर्ती राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा लगभग पिछहत्तर प्रतिशत राजदूतों को इसी आधार पर चुना जाता है। यानी जो व्यक्ति जितना दान देगा उसको उसी हिसाब से राजदूत आदि पद प्रदान किए जाएँगे। और इसके आधार पर कई बार प्रभावशाली और धनी समूहों का ही राजदूत बनते हम देखते हैं। इसी के चलते इसकी अनेक आधारों पर आलोचना की जाती है, जैसे कि यह गुणवत्ता के स्थान पर धन को महत्व देने वाला एक व्यवस्था है। साथ ही साथ इसके तहत राष्ट्रपति के द्वारा राजनीतिक चयन करने से नियुक्तियों में दूरदर्शिता का अभाव हो सकता है और यह कौशल और योग्यता को कहीं ना कहीं पीछे भी रख सकता है। यदि हम इसके सापेक्ष भारत की स्थिति देखें तो भारत में स्वतंत्रता के पश्चात अनेक बड़े राष्ट्रों में राजनीतिक आधार पर नियुक्तियाँ देखी गई थीं, जिसमें कई देशों में पूर्व महाराजाओं को राजदूत के रूप में भेजा गया। हालाँकि इस प्रकार की राजनीतिक नियुक्तियों के साथ ही कई करियर डिप्लोमेट्स यानी भारतीय विदेश सेवा आईएफएस के अधिकारियों की भी समान रूप से नियुक्ति की गई। और वर्तमान में हम ये देख रहे हैं कि किस प्रकार से राजनीतिक व्यक्तियों के स्थान पर करियर डिप्लोमेट जिनको चयनित किया जाता है यूपीएससी द्वारा एक परीक्षा के माध्यम से, और जो भारतीय विदेश सेवा आदि के अधिकारी होते हैं उन्हीं की नियुक्ति ज़्यादा देखने को मिली है। इस रूप में हम कह सकते हैं कि भारत में मेरिट के आधार पर व्यवस्था का निर्माण किया गया है, जिसे हम मेरिट सिस्टम के रूप में कह सकते हैं। हालाँकि अनेक बार यह देखा गया है कि जो राजनीतिक आधार पर नियुक्तियाँ की जाती हैं, उनके द्वारा भी काफ़ी बेहतर कार्य किया जाता रहा है। जैसे कि मास्को में आई के गुजराल को राजदूत नियुक्त किया गया, जिनके द्वारा काफ़ी बेहतर कार्य किया गया। इसी प्रकार से वॉशिंगटन में नरेश चंद्रा की नियुक्ति की गई, उनके द्वारा भी बेहतर कार्य किया गया। इसी के समान कुछ बौद्ध भिक्षुओं को भी राजदूत बनाए जाने के उदाहरण देखने को मिलते हैं, जैसे कि कुशोक बकुला रिनपोचे को मंगोलिया में राजदूत बनाया गया, जिन्होंने मंगोलिया में बौद्ध धर्म को पुनर्जीवित करने में काफी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इस प्रकार से वर्तमान में विशेष रूप से भारत में राजदूतों की नियुक्ति किए जाने के संदर्भ में योग्यता को अधिक महत्व दिया जा रहा है और इससे यह भी देखा जाता है कि इससे न केवल योग्यता और कौशल को आगे बढ़ा पाने में सफलता प्राप्त होती है, साथ ही साथ इस प्रकार से नियुक्त किए गए अधिकारी भारतीय हितों का भी बेहतर ढंग से प्रतिनिधित्व कर पाने में सफल हो पाते हैं। यही कारण है कि कई बार ये कहा जाता रहा है कि अमेरिका को भी इसके संदर्भ में लूट प्रणाली, स्पॉइल्स सिस्टम के स्थान पर मेरिट सिस्टम को पूर्ण रूप से अपनाने की आवश्यकता है। अगर हम बात करें स्पॉइल्स प्रणाली या लूट व्यवस्था की, तो इसे संरक्षण प्रणाली भी कहा जाता है और यह एक ऐसी प्रथा को दर्शाता है जिसमें राजनीतिक दल चुनाव जीतने वाले अपने अभियान कार्यकर्ताओं और अन्य सक्रिय समर्थकों को सरकारी पदों पर नियुक्ति और अन्य एहसानों के साथ पुरस्कृत करते हैं। इस प्रणाली में सार्वजनिक कर्मचारियों द्वारा अपनी पार्टी के समर्थन में राजनीतिक गतिविधियाँ की जाती हैं और यदि उनकी पार्टी हार जाती है तो कर्मचारियों को उनके पद से हटा दिया जाता है। इस तरीके से सरकार के पार्टी नियंत्रण में बदलाव से नए अधिकारियों को राजनीतिक ज़िम्मेदारी निभाने वाले उच्च पदों पर लाया जाता है, लेकिन लूट प्रणाली कार्मिकों को नियमित या अधीनस्थ सरकारी पदों तक भी पहुंचाती है। इसका तात्पर्य यह हुआ कि लूट प्रणाली के तहत जो कर्मचारी हैं, उनकी नियुक्ति स्थायी नहीं होती। जैसे ही राजनीतिक दल में सरकार में बदलाव देखा जाता है, उसी के अनुपात में नियुक्त किए जाने वाले अधिकारियों आदि में भी बदलाव देखने को मिलता है, जो राजनीतिक दलों के प्रति उनकी निष्ठा को दर्शाता है। वहीं दूसरी ओर अगर हम योग्यता प्रणाली यानी मेरिट सिस्टम की बात करें तो यह सरकारी कर्मचारियों को नौकरी करने की क्षमता, उनकी योग्यता के आधार पर पदोन्नत और नियुक्त करने की एक प्रक्रिया है, ना कि केवल उनके राजनीतिक कनेक्शन के आधार पर नियुक्ति प्राप्त करने के। और इस रूप में अगर हम देखें तो यह है लूट प्रणाली के विपरीत एक व्यवस्था है जो कहीं ना कहीं योग्यता, कौशल को प्रोत्साहित करती है और इस बात को भी आगे बढ़ाती है कि यदि व्यक्ति के पास धन नहीं है, फिर भी वह अपनी योग्यता के आधार पर सरकार में आगे बढ़ सकता है। वर्तमान में भारत में संघ लोक सेवा आयोग के द्वारा अखिल भारतीय स्तर पर परीक्षा का आयोजन करके विविध स्तरों पर अधिकारियों की नियुक्ति की जाती है, जो योग्यता प्रणाली का एक महत्वपूर्ण उदाहरण है। हालाँकि इसकी कुछ सीमाएँ भी हैं, जैसे कि यूपीएससी द्वारा ली गई जो परीक्षा है उसमें सभी प्रकार के अधिकारियों की नियुक्ति एक साथ होती है, जिससे विशिष्ट प्रकार की परीक्षा के संदर्भ में, विशिष्ट योग्यताओं के संदर्भ में जो लोगों की नियुक्ति की जानी चाहिए, उसके संदर्भ में परीक्षा का उद्देश्य स्पष्ट नहीं हो पाता। साथ ही साथ इसमें जो प्रदर्शन मूल्यांकन किया जाता है, वह प्राप्त किए गए अंकों और मूल्यांकन व्यवस्था के आधार पर होता है और इसमें जो व्यक्तियों द्वारा, अधिकारियों द्वारा जो रैंकिंग प्राप्त की जाती है, वो कई बार उनकी योग्यता से पूर्ण रूप से मेल खा जाए, यह भी आवश्यक नहीं है। और यह एक प्रकार से एक एकल मूल्यांकन विधि है, जिसमें कई बार केवल याद रखने की बेहतर क्षमता वाले, बेहतर उत्तर लिख पाने की क्षमता वाले व्यक्तियों का उच्च पदों पर चयन कर लिया जाता है, लेकिन कई बार मुश्किल परिस्थितियों में एक बेहतर नीति निर्णायक के रूप में वह अपनी भूमिका बेहतर ढंग से नहीं निभा पाते हैं, जो इस परीक्षा की सीमाओं को भी दर्शाता है। साथ ही साथ यूपीएससी की परीक्षा से जो नौकर शाहों का चयन किया जाता है, वह नौकरशाह जिस प्रकार से वर्तमान में भ्रष्टाचार में लिप्त दर्शाए गए हैं, वह भी कहीं ना कहीं इस प्रकार की व्यवस्था के प्रति कुछ सुधारों की ओर इंगित करता है, जिसके संदर्भ में विविध प्रकार की समितियों के द्वारा इस पूरी प्रणाली में योग्यता को आगे बढ़ाए जाने के संदर्भ में कई सुधारों की वकालत की गई है, जिसे लागू करना चाहिए। इसको आप इस चित्र के माध्यम से भी समझ सकते हैं, जिसमें विशेष रूप से लूट प्रणाली के तहत राष्ट्रपति की इच्छा पर यह निर्भर करता है कि वह किस प्रकार के व्यक्तियों को राजनीतिक पद दे, और यह एक रूप में जो नियुक्त किए जाने वाले कर्मचारी हैं, उनके लिए अस्थायी व्यवस्था के समान है, जो राजनीतिकरण को आगे बढ़ावा देता है। वहीं दूसरी ओर योग्यता प्रणाली में व्यक्ति को उनके योग्यता के साथ ही उनकी क्षमता के आधार पर नियुक्ति प्रदान की जाती है और इसमें अनेक बार सिविल सर्विस के संदर्भ में लिए गए एग्जाम आदि की भी भूमिका होती है। अब हम बात कर लेते हैं पेज नंबर छह में दिए गए एक अन्य एडिटोरियल की, जिसका संबंध जीएस पेपर थ्री में अर्थव्यवस्था से है। यह संदर्भित है सरकार द्वारा विविध स्मॉल सेविंग उपकरणों में की गई ब्याज दरों में कमी को वापस लेने से। अगर हम पृष्ठभूमि के बारे में बात करें तो 31 मार्च को सरकार द्वारा छोटी बचत योजनाओं पर ब्याज दरों को घटाने की घोषणा की गई, जिसके तहत पब्लिक प्रोविडेंट फंड पीपीएफ की ब्याज दर सात दशमलव एक प्रतिशत से छह दशमलव चार प्रतिशत तक घटाई गई। हालाँकि एक ही दिन में एक अप्रैल को केंद्र ने अपने आदेश को यह कहते हुए वापस ले लिया कि यह एक निरीक्षण के कारण जारी किया गया था। अगर हम बात करें लघु बचत योजनाओं यानी स्मॉल सेविंग स्कीम की, तो यह भारत सरकार द्वारा शुरू किए गए बचत उपकरणों का एक समूह है, जिसमें PPF, national saving certificate, senior citizen saving scheme और सुकन्या समृद्धि स्कीम जैसे उपकरणों को शामिल किया जाता है। इन योजनाओं के माध्यम से बचत करने वाले लोगों का पैसा केंद्र सरकार के पास जाता है और इसे राष्ट्रीय लघु बचत कोष नामक कोष में डाल दिया जाता है। क्योंकि इन बचत योजनाओं के लिए पैसा सरकार द्वारा एकत्र किया जाता है, इसलिए इसके पीछे सरकारी गारंटी भी होती है और इसके कई सारे कर लाभ भी हैं, जैसे कि पीपीएफ पर ब्याज कर मुक्त होता है। इसी के चलते जनता द्वारा लघु बचत योजनाओं में काफी व्यापक रूप से बचत देखी जाती है। वर्तमान कोरोना के काल में इसका महत्व इसलिए भी ज्यादा हो गया है क्योंकि अर्थव्यवस्था ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन नहीं कर रही है और इसी के चलते लोगों के द्वारा स्मॉल सेविंग स्कीम्स में निवेश करके अपनी आय का विविधीकरण करने का प्रयास किया जा रहा है। हालाँकि सरकार द्वारा जो इस प्रकार की ब्याज दर में कटौती की घोषणा की जाती रही है, वह इस प्रकार के निवेश करने की प्रवृत्ति पर नकारात्मक प्रभाव डाल सकती है और इस प्रकार की घटनाओं को आगे ना देखा जाए, इसके संदर्भ में एक नीतिगत स्थायित्व को बनाए रखने की आवश्यकता है। अब हम बात कर लेते हैं पेज नंबर छह में दिए गए एक अन्य एडिटोरियल की, जिसका संबंध जीएस पेपर टू में पॉलिटी से है। मुख्य रूप से यह संदर्भित है पूजा स्थल अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे के फिर से चर्चा में आने से, जिसको अंग्रेजी में प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 कहा जाता है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने हालिया अयोध्या के फैसले में भी इसका उल्लेख किया था, जो स्वतंत्रता के समय मौजूद धार्मिक उपासना स्थलों को बदलने पर रोक लगाता है। अगर हम इसकी पृष्ठभूमि के बारे में बात करें तो यह अधिनियम सितंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में बाबरी मस्जिद उन्नीस सौ बानवे के विध्वंस से एक साल पहले पारित किया गया था और इसका उद्देश्य था कि किसी भी प्रकार के धार्मिक उपासना स्थलों को जो स्वतंत्रता के समय मौजूद रहा हो, उसको बदलने से रोक लगाई जाए। यही कारण है कि इस अधिनियम की धारा तीन पूजा के स्थान या यहाँ तक कि एक खंड को एक अलग धार्मिक संप्रदाय की पूजा के स्थान पर या एक ही धार्मिक संप्रदाय के एक अलग खंड में बदलने पर प्रतिबंध लगाती है। यह अधिनियम राज्य पर एक सकारात्मक दायित्व भी प्रदान करता है कि वह हर पूजा स्थल के धार्मिक चरित्र को बनाए रखे, जैसा कि वह स्वतंत्रता के समय मौजूद था। और सभी पंथों की समानता को संरक्षित करने के लिए राज्य पर यह विधायी दायित्व एक आवश्यक धर्मनिरपेक्ष विशेषता भी है, जो भारतीय संविधान की मूल विशेषताओं में से एक को दर्शाता है। हालाँकि इस अधिनियम से अयोध्या में विवादित स्थल को छूट प्रदान की गई है। इसी छूट के कारण अयोध्या मामले में मुकदमा इस कानून के लागू होने के बाद भी आगे बढ़ा। साथ ही साथ यह अधिनियम ऐसे किसी भी पूजा स्थल पर भी लागू नहीं होता जो एक प्राचीन और ऐतिहासिक स्मारक या प्राचीन स्मारक और पुरातत्व स्थल और अवशेष अधिनियम उन्नीस सौ अंठावन द्वारा कवर एक पुरातात्विक स्थल हो। यदि इस अधिनियम की धाराओं का पालन नहीं किया जाता तो इसके प्रावधानों का उल्लंघन करने पर जुर्माने के साथ अधिकतम तीन साल की कैद की सजा का प्रावधान किया गया है। हाल ही में ये अधिनियम फिर से चर्चा में तब आया जब अनेक संगठनों के द्वारा प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 की विविध धाराओं को नागरिकों के मूल अधिकार के उल्लंघन के आधार पर चुनौती दी गई और इसके तहत मुख्य रूप से मथुरा और वाराणसी क्षेत्रों में धार्मिक स्थलों में किए जाने वाले प्रस्तावित बदलावों के संदर्भ में याचिकाएँ दाखिल की गईं और इसके अंतर्गत प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 में बदलाव की मांग की गई। अब यह तो देखने वाली बात होगी कि न्यायालय द्वारा इसके संदर्भ में क्या निर्णय दिया जाता है। अब इसी के तहत दो महत्वपूर्ण न्यायिक सिद्धांतों को हमें समझना होगा जो महत्वपूर्ण न्यायिक निर्णयों के संदर्भ में सिद्धांतों के रूप में प्रयोग किए जाते हैं और इसको हम एक एक करके देखने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले हम समझ लेते हैं डॉक्ट्रिन ऑफ़ कलरेबल लेजिस्लेशन। यह तब लागू किया जाता है जब कानून बनाने वाली विधायिका ने अपनी शक्ति का अतिक्रमण किया है, जैसा कि संविधान में उल्लिखित है। और इसमें कलरेबल विधान का अर्थ है कि जो सीधे नहीं किया जा सकता है वह अप्रत्यक्ष रूप से भी नहीं किया जा सकता है। मुख्य रूप से यह कानून बनाने वाली विधायिका के शक्ति अतिक्रमण को रोके जाने से संबंधित एक महत्वपूर्ण सिद्धांत है। इसके तहत कानून के मूल तत्व यानी सब स्टांस पर बल दिया जाता है, ना कि उसके भौतिक या बाह्य रूप पर।
इसलिए कुछ निश्चित स्थितियाँ हैं जब ऐसा लगता है कि यह कानून बनाने की विधायिका की शक्ति के भीतर है, लेकिन वास्तव में यह अतिक्रमणकारी होता है। इसी रूप में यह सिद्धांत प्रकाश में आता है और ये भारत के सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा बिहार राज्य बनाम कामेश्वर सिंह मामले में लागू किया गया था और ये माना गया था कि बिहार भूमि सुधार अधिनियम अमान्य था। अब अगर हम दूसरे सिद्धांत की बात करें, जिसे हम जानते हैं डॉक्ट्रिन of pith and substance या फिर पिथ और पदार्थ का सिद्धांत, तो इसको हमें भारतीय संवैधानिक व्यवस्था के तहत शक्ति वितरण के संदर्भ में समझना होगा। भारत के संविधान ने केंद्र और राज्यों के बीच सातवीं अनुसूची के अनुसार विधायी शक्तियों को विभाजित किया है। सातवीं अनुसूची उन विषयों को निर्दिष्ट करती है और केंद्र और राज्य के बीच कानून बनाने की शक्ति को भी विभाजित करती है। इसमें सूची एक या संघ सूची में वे मामले शामिल हैं जहां केंद्र में कानून बनाने की शक्ति है, जिसमें रक्षा, विदेशी मामले, मुद्रा आदि आता है। वहीं दूसरी ओर सूची दो या राज्य सूची में ऐसे विषयों को शामिल किया जाता है जहां राज्य को कानून बनाने की शक्ति है। इसमें सार्वजनिक व्यवस्था, स्वास्थ्य और स्वच्छता शामिल है। सूची तीन या समवर्ती सूची में ऐसे विषयों को शामिल किया जाता है जहां केंद्र और राज्य दोनों को कानून बनाने की शक्ति है। इसमें शिक्षा, वन और प्रशासन न्याय महत्वपूर्ण है। हालांकि इनके प्रभाव क्षेत्र सातवीं अनुसूची में अच्छी तरह स्थापित हैं, लेकिन अक्सर इस बात को लेकर विवाद होते हैं कि क्या केंद्र और राज्य दूसरे के क्षेत्र में अतिक्रमण कर रहे हैं। इसी संघर्ष से निपटने के लिए भारत में न्यायालयों ने कुछ ऐसे सिद्धांत विकसित किए हैं जिसके आधार पर इनका निपटारा किया जाता है, जिसमें पिथ और पदार्थ का सिद्धांत सबसे महत्वपूर्ण है, जिसमें किसी चीज के सार और किसी चीज के आवश्यक हिस्से यानी मूलभूत तत्व पर सर्वाधिक बल दिया जाता है। पिथ और पदार्थ के सिद्धांत के तहत यह माना जाता है कि अपने संबंधित क्षेत्रों में राज्य और संघ विधायिका को सर्वोच्च बनाया गया है, उन्हें दूसरे के लिए सीमांकित क्षेत्र का अतिक्रमण नहीं करना चाहिए। हालांकि अगर केंद्र और राज्य में से कोई एक दूसरे के क्षेत्र में अतिक्रमण करता है तो अदालतें डॉक्ट्रिन of pith and substance लागू करेंगी और यदि पिथ और सब्सटेंस अर्थात कानून का वास्तविक मंतव्य विधायिका की क्षमता के भीतर किसी विषय से संबंधित है जो इसे लागू करता है तो इसे वैधानिक माना जाना चाहिए। हालांकि यह कुछ अर्थ में विधायिका की क्षमता के भीतर मामलों पर अतिक्रमण भी कर सकता है। इसके बावजूद कानून के वास्तविक मंतव्य के आधार पर इसे वैधानिक घोषित किया जाता है। यदि हम इसके कुछ महत्वपूर्ण तत्वों की बात करें तो इस सिद्धांत को तब लागू किया जाता है जब सातवीं अनुसूची की सूची एक की विषय वस्तु सूची दो की विषय वस्तु के विरोध में होती है।
इस सिद्धांत को अपनाने के पीछे तर्क यह है कि अन्यथा हर कानून को इस आधार पर अवैध घोषित किया जाएगा कि वह दूसरे क्षेत्र के विषय पर अतिक्रमण करता है। यही कारण है कि यह सिद्धांत कानून की वास्तविक प्रकृति और सार तत्व की जांच करता है ताकि यह निर्धारित किया जा सके कि यह किस सूची से संबंधित है और यह ध्यान में रखता है कि क्या राज्य के पास एक कानून बनाने की शक्ति है जो किसी विषय वस्तु पर दूसरी सूची से अतिक्रमण करता है। और सबसे पहले एफ एन बलसारा मामले में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा इस सिद्धांत को लागू किया गया था। और ये दोनों के दोनों जो सिद्धांत हैं महत्वपूर्ण रूप से कानूनों की वैधानिकता को निर्धारित किए जाने के साथ ही केंद्र और राज्य की विधायिका शक्ति किस क्षेत्र तक सीमित है इसको भी निर्धारित किए जाने के संदर्भ में काफी महत्वपूर्ण है। पिथ और पदार्थ के सिद्धांत ने भारतीय संवैधानिक योजना को बहुत आवश्यक लचीलापन प्रदान किया है, क्योंकि इस सिद्धांत की अनुपस्थिति में हर दूसरे कानून को अमान्य घोषित कर दिया गया होगा, क्योंकि वह गलती से किसी अन्य विधायिका के क्षेत्र में अतिक्रमण करता है। अब हम बात कर लेते हैं पेज नंबर छह में दिए गए एक एडिटोरियल की, जिसका संबंध जीएस पेपर टू में आईआर से है। यह संदर्भित है चीन द्वारा अपने विशेष प्रशासनिक क्षेत्र हांगकांग की राजनीतिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था में बदलाव करने से। उल्लेखनीय है कि हांगकांग ब्रिटिशों द्वारा उन्नीस में चीन को सौंपा गया। हालांकि हांगकांग का जो प्रशासन है वह एक देश दो व्यवस्था के सिद्धांत के तहत किया जाता है, जिसके तहत मुख्य भूमि चीन के विपरीत हांगकांग में ज़्यादा स्वायत्तता, स्वतंत्रता है। साथ ही साथ उसको प्रेस की स्वतंत्रता और विरोध के अधिकार को भी दिया गया है। यही कारण है कि समय-समय पर हांगकांग में लोकतंत्र की बहाली को लेकर आंदोलन भी उभरते रहते हैं। यही कारण है कि लगातार चीन द्वारा यह प्रयास किया जाता रहा है कि किस प्रकार से हांगकांग को वह अपने साम्यवादी शासन के तहत लाए। इसी के संदर्भ में राष्ट्रपति शी जिनपिंग के द्वारा 30 मार्च को एक नए आदेश पर हस्ताक्षर किए गए और इसके माध्यम से अब हांगकांग की विधायिका में सदस्यों की संख्या को 70 से बढ़ाकर 90 कर दिया गया है। हालांकि इसमें निर्वाचित सदस्यों की संख्या कम कर दी गई है और अब वो 20 तक सीमित हो गई है। यानी 70 का मनोनयन सरकार के द्वारा किया जाएगा, जो बीजिंग की पकड़ के मजबूत होने का संकेत है। इसमें भी उम्मीदवारों का चयन एक उम्मीदवार चयन समिति के आधार पर होगा, ताकि ऐसे ही उम्मीदवारों का चयन हो सके जो बीजिंग के समर्थक हों और बीजिंग की नज़र में उनके सिद्धांतों के अनुसार देशभक्त हों। यद्यपि हांगकांग में इसको लेकर विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं, इसके बावजूद बीजिंग इस पर आगे बढ़ रहा है, जो इस बात को दर्शाता है कि किस प्रकार से चीन हांगकांग पर अपनी पकड़ को मजबूत कर रहा है। और ये आगे देखने वाली बात होगी कि किस प्रकार से इसको लेकर अंतर्राष्ट्रीय प्रतिक्रिया सामने आती है, क्योंकि ब्रिटेन आदि देशों द्वारा इसको लेकर लगातार चीन की आलोचना की जाती रही है। अब हम बात कर लेते हैं पेज नंबर 10 में दिए गए एक आलेख की, जिसका संबंध जीएस पेपर थ्री में आंतरिक सुरक्षा से है। मुख्य रूप से ये संदर्भित है भारत के chief of defence staff general Bipin Rawat द्वारा मुंबई में तीसरे संयुक्त लॉजिस्टिक नोड के उद्घाटन से। इसके माध्यम से तीनों सेनाओं की आवश्यकताएं पूरी करने के संदर्भ में अब एकीकृत कार्रवाई की जा सकेगी और संसाधनों का ज्यादा बेहतर उपयोग किया जा सकेगा। उल्लेखनीय है कि ज्वाइंट लॉजिस्टिक नोड के द्वारा सैन्य कर्मियों की विभिन्न आवश्यकताओं की पूर्ति की जा सकेगी ताकि उन्हें समयबद्ध आधार पर छोटे हथियार, राशन, ईंधन, सामान्य दैनिक आवश्यकताएं, ट्रांसपोर्ट के साधन, वस्त्र, कलपुर्जों आदि की एकीकृत आधार पर आपूर्ति की जा सके। और इससे यह अपेक्षा की जा रही है कि न केवल इससे संसाधन दक्षता बढ़ेगी, अपितु तीनों सेनाओं की क्षमता भी इससे बढ़ेगी। इसके पहले सरकार द्वारा गुवाहाटी और पोर्ट ब्लेयर में अक्टूबर 2020 में ज्वाइंट लॉजिस्टिक नोड को स्वीकृति प्रदान की गई थी और अब तीसरा मुंबई से प्रारंभ हुआ है, जो भारतीय सेनाओं की क्षमता बढ़ाने के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण है। अब हम बात कर लेते हैं प्रारंभिक परीक्षा अभ्यास प्रश्न की। इसके उत्तरों को आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। इसके उत्तर की चर्चा हम कल के डीएनए में आपके साथ करेंगे। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? राजनीतिक दलों को चुनावों में वोट मांगने के लिए स्टार प्रचारक रखने की अनुमति है। वे भारत निर्वाचन आयोग द्वारा नामित किए गए हैं, जो उनके निर्वाचन क्षेत्रों और ठहरने की अवधि और व्यय को निर्दिष्ट करते हैं। चुनाव आयोग ने उनके द्वारा चुनाव अभियान को विनियमित करने के लिए आदर्श आचार संहिता के तहत दिशा निर्देश जारी किए हैं। एक मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल में 40 स्टार प्रचारक हो सकते हैं और एक पंजीकृत गैर मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल में 20 हो सकते हैं। विकल्प है केवल एक और दो, केवल एक दो और तीन, केवल एक तीन और चार, कि केवल दो तीन और चार। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा बिम्स्टेक की स्थापना की गई? दिल्ली संवाद, बैंकॉक घोषणा, कोलंबो समझौता की ढाका घोषणा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा से कथन सही है, हैं? जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन पर उन्नीस सौ बानवे में रियो पृथ्वी सम्मेलन में बातचीत और हस्ताक्षर किए गए थे। यह ग्रीन हाउस गैसों, ओजोन विघटित कराने वाले तत्वों और विषाक्त वायु प्रदूषकों को खत्म करने पर केंद्रित है। क्योटो प्रोटोकॉल यूएनएफसीसीसी के तहत उपायों का पहला कार्यान्वयन था, जब तक कि इसे पेरिस समझौते द्वारा अधिक्रमित नहीं कर दिया गया था। केवल एक, केवल एक और दो, केवल एक और तीन, कि एक दो और तीन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा से कथन सही है, हैं? सुकन्या समृद्धि योजना एक सरकारी समर्थित बचत योजना है जो बालिकाओं के माता-पिता पर लक्षित है। योजना माता-पिता को भविष्य की शिक्षा और उनकी बच्ची के लिए शादी के खर्च के लिए एक फंड बनाने के लिए प्रोत्साहित करती है।
इसे 2015 में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के एक भाग के रूप में लॉन्च किया गया था। केवल दो, केवल एक और दो, केवल एक और तीन कि एक दो और तीन। अब हम यूपीएससी में आए हुए एक पूर्व वर्ष के प्रश्न को देख लेते हैं। भारत के उपग्रह प्रमोचित करने वाले वाहनों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पीएसएलवी से वे उपग्रह प्रमोचित किए जाते हैं जो पृथ्वी के संसाधनों के मॉनिटरिंग में उपयोगी हैं, जबकि जीएसएलवी को मुख्यतः संचार उपग्रहों को प्रमोचित करने के लिए अभिकल्पित किया गया है। पीएसएलवी द्वारा प्रमोचित उपग्रह आकाश में एक ही स्थिति में स्थायी रूप में स्थिर रहते प्रतीत होते हैं, जैसा कि पृथ्वी के एक विशिष्ट स्थान से देखा जाता है। जीएसएलवी एम के थ्री एक चार स्टेज वाला प्रमोचन वाहन है, जिसमें प्रथम और तृतीय चरणों में ठोस रॉकेट मोटरों का तथा द्वितीय और चतुर्थ चरणों में द्रव रॉकेट इंजनों का प्रयोग होता है। उपर्युक्त कथनों में कौन सा से सही है, हैं? केवल एक, दो और तीन, एक और दो कि केवल तीन। अब मुख्य परीक्षा संबंधित प्रश्न को देख लेते हैं। डॉक्ट्रिन ऑफ़ कलरेबल लेजिस्लेशन और पिथ और पदार्थ का सिद्धांत क्या है? भारत में इसकी स्थिति को बताते हुए व्याख्या करें। 250 शब्द 15 अंक। लोक सेवा में नियुक्तियों की योग्यता प्रणाली बनाम लूट प्रणाली के गुणों और अवगुणों पर चर्चा करें। 250 शब्द 15 अंक। जब हम बात करते हैं व्याख्या करें की, तो इसमें आपको दिए गए दोनों सिद्धांतों की व्याख्या करना है और इसके संदर्भ में जो प्रश्न में पूछा गया होता है उसी की आपको विभिन्न बिंदुओं के माध्यम से अपनी बात को सिद्ध करना होता है। वहीं दूसरी ओर चर्चा करें के तहत आप जितने ज़्यादा आयामों को अपने उत्तर में शामिल कर सकेंगे उतना ही उत्तर आपका बेहतर होगा। पहले उत्तर की संरचना देख लेते हैं। इसकी भूमिका में आप डॉक्ट्रिन ऑफ़ कलरेबल लेजिस्लेशन और पिथ और पदार्थ के सिद्धांत दोनों का एक सामान्य परिचय देंगे। फिर उसके बाद आप डॉक्ट्रिन ऑफ़ कलरेबल लेजिस्लेशन और पिथ और पदार्थ के सिद्धांत को व्याख्यायित करेंगे और भारत में इसकी स्थिति की व्याख्या करेंगे, जिसमें आप बता सकते हैं कि किस प्रकार से सुप्रीम कोर्ट द्वारा इन्हें मान्यता दी गई है। और फिर आप एक उपयुक्त सकारात्मक निष्कर्ष प्रदान करेंगे, जिसमें मुख्य रूप से आप इस बात को स्थापित करेंगे कि किस प्रकार से इन दोनों सिद्धांतों ने कानूनों के मूल तत्व को उजागर करने के साथ ही केंद्र और राज्यों के बीच एक संतुलन बनाए जाने के दृष्टिकोण से भी महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन किया है। दूसरे उत्तर की संरचना देख लेते हैं। इसकी भूमिका में आप योग्यता और लूट प्रणाली का सामान्य परिचय देंगे। फिर उसके बाद आप लूट प्रणाली की प्रमुख विशेषताओं और गुणों का वर्णन करेंगे। फिर आप योग्यता प्रणाली के गुणों को बताएँगे और दोनों की सीमाओं को भी आप बताएँगे। फिर आप भारत और अमेरिका में इनकी स्थिति को स्पष्ट कर सकते हैं और उसके बाद आपको एक उचित सकारात्मक निष्कर्ष प्रदान करना चाहिए। BYJU'S Govt Exams Prep के आज के इस अंक के माध्यम से हमने द हिंदू अखबार के प्रमुख एडिटोरियल्स और आलेखों की चर्चा आपके साथ की। यदि आपको हमारी द्वारा की गई पहले पसंद आ रही हैं तो अधिक से अधिक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। आज के अंक में फिलहाल इतना ही। धन्यवाद।